मुतनाज़ा फिल्म बहतर हूरें सिनमागरूं की जीनत बनने से पहले ही विवादूं का शिकार हो चुकी है इस फिल्म के ट्रेलर पर भी काफी ज्यादा कंट्रावर्सी देखने को मिली कल यनि साथ जुलाई को ये फिल्म सिनमागरूं की जीनत बनेगी लेकिन इससे पहले ही मंबी के एक सोचल अक्टिविस्ट ने फिल्मेकर संजे पूरन सिंग चोहान के खलाफ पॉलिस कम्प्लेंड की है और ये कहा है कि फिल्मेकर ने मुश्लिम तबका के मज़भी जजबात को ठेस पहुचाने की कोशिश की है साती सात इन्होंने अलग से CBFC यनी Central Board of Film Certification के पास भी एक कम्प्लेंड की है और ये कहा है कि इस फिल्म की निमाईश पर पाबंदी लगाई जाए क्यूंकि इस तरह की फिल्मे एक पर्टिकुलर कॉम्निटी को बदनाम करने की साज़श है आपने देखा होगा जो भी फिल्म मेकर इन दिनू फलाब चल रहा है वो मुस्लिम कम्प्लेंटी पर कोई फिल्म बना देता है जिसके बाद वो फिल्म हिट हो जाती है एक पर्टिकुलर कम्प्लेंटी को बदनाम करने की कोशिश की जाती है इससे पहले भी दाकेरला सोटोरी और कश्मीर फाइल्स जैसी फिल्म में बनाई गई जिसमें एक पर्टिकुलर कम्प्लेंटी को बदनाम किया गया आपको बता दें कि सोशल एक्टिविस्ट के वकील ने कहा है कि एक पॉलिस कंप्लेंड मंबेई में की गई है और वहीं CBFC के पास भी एक अलग से कंप्लेंड की गई है जिसमें ये कहा गया है कि इस फिल्म की निमाईश पर पाबंदी लगाई जाए। इस फिल्म के को प्रोडिसर ने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि सेंसर बोर्ड की जानिब से ट्रेलर पर ही पाबंदी लगाई जा रही थी और ये कहा जा रहा था कि इस फिल्म से कुछ अलफाज और कुछ सीन्स हटा दिये जाएं लेकन सेंसर बोर्ड को इन सीन्स और इन दिखाया गया है कि फिदाइन किस तरह से नहाँमर मुसल्मानों का इस्तमाल कर रहे है और किस तरह से उने बाहतर हुरूँ नालज देकर अपने गुर्प्स में शामिल कर रहे है और इस से पहले भी आपने देखा होगा कि इसी तरहां से दा केरला सटोरी और दा कश्मीर फाइल्स जैसी मूवी बनाई गई जिसके बाद ये काफी ज्यादा कंट्रावर्सीज का शिकार हुई लेकन अब फिल्म मेकर पूरन सिंग चोहान इन्होंने भी एक ऐसी फिल्म बनाई जो एक पार्टिकुलर कॉम्निटी के मजभी जजबात को ठेस पहुँचा रही है कल यनी साथ जुलाई को ये फिल्म सिनमा गरूं की जीनत बने की लेकन उससे पहले ही ये फिल्म कंट्रावर्सीज का शिकार हो चुकी है और इस तरह की फिल्म में आपने अक्सर वा बेशतर देखी होगी के कंट्रावर्सी वाली फिल्म अक्सर वा बेशतर हिट होती है लेकन क्या सेंसर बोर्ड की जानिब से या CBFC की जानिब से इस फिल्म की निमाइश पर पाबंदी लगाई जाएगी आखिर कार सेंसर बोर्ड की जानिब से इस तरहां की फिलम्स को पर्मिशन ही क्यों दी जाती है क्योंकि इससे पहले इस तरहां की फिल्मों को कभी भी सेंसर बोर्ड पर्मिशन नहीं देता था इस तरहां की फिल्मों की निमाइश की पाबंदी जो है वो लगाई जाती थी लेकन अब सेंसर बोर्ड की जानिब से भी इस तरहां की फिल्मों पर कोई रोक थाम नहीं लगाई जाती लेकन इस सोशल अक्टिविस्ट के वकील ने साफतोर पर ये कहा है कि इस social activist ने CBFC के पास एक अलग complaint और police complaint अलग से की है और police official के मताबिक हमें complaint मिली है लेकन अभी तक इस हवाले से FIR लाज नहीं की गई है यानि first information report अभी तक इस complaint को लेकर लाज नहीं की गई है देखने वाली बात तो ये होगी किया इस film की निमाईश पर पाबंदी लगेगी क्या ये film हिट होगी या फिर ये film फिर से controversies का शिकार होगी क्योंकि trailer से ही इस film को लेकर लगतार controversies जारी है और इन लोगों को इन film makers को कोई भी पूछने वाला नहीं है कि आखिर ये एक particular community को क्यों बदनाम कर रहे हैं एक particular community को बदनाम करने की साज़शें लगतार चल रही है आप लोग भी अपनी राय comment works में जरूर दीजेगा